जय हिंद और नमस्कार। ग्रोथ पॉइंट UPSC के इस महत्वपूर्ण महत्वाकांक्षी कार्यक्रम रिसर्च editorialanalysis के सेशन में मैं Dhruv Jani आप सबका स्वागत करता हूं। आज एक दिन के अंतराल के बाद हम मिले हैं, मगर आगे का जो वीक रहेगा वो हमारा रेगुलर रहेगा और प्रतिदिन हम लोग यह रिसर्च editorialanalysis के सेशन में से जो महत्वपूर्ण लेख है, जो हमारी सनदी सेवाओं के व अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारियों के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं, उसको लेकर बात करेंगे। वैसे ही आज हमारे न्यूज़पेपर ऑफ रेफरेंस में से द हिंदू में से एक लेख बहुत ही अच्छा प्रदर्शित हुआ है और उसको हमने चयन किया है हमारी रिसर्च टीम ने, जिसका टाइटल हमें दृश्यमान है quad strategic Opportunity और एक Quagmire, यानी कि जो बहुचर्चित, जो बहुप्रसिद्ध क्वाड नामक संगठन है जो नया गठित हुआ है, 2016-17 की बात है, तो उसको लेके, अ, जो है, अ, भारत की क्या स्थिति है, साथ ही में भारत को भावी समय में यानी कि भविष्य में इस पूरे संगठन को लेके अपनी क्या नीतियां बनानी रहेगी, प्लस यह संगठन यह भारत को कैसे फायदेमंद साबित हो सकता है, कैसे भारतीय जो, अ, महत्वाकांक्षा है उसको, अ, जो है पूर्ण कर पाता है। तो यह पूरी चर्चा को यहाँ लेखक ने बहुत ही हमारे सामने अच्छी तरीके से रखा है। आज के हमारे लेखक तलमीज़ अहमद है, जो कि पूर्व भारतीय राजदूत रह चुके हैं सऊदी अरबिया के, ओमान के और यूएई के। तो बहुत ही इंटेलेक्चुअल बीइंग है और उन्होंने जो यह लेख में रिसर्च प्रोड्यूस किया है वो भी एक उच्च कोटि का है, उच्च कोटि का प्रबंध हम लोग कह सकते हैं। और अगर विषय संबंधी आज का, आज इस लेख की उपयोगिता देखें, ठीक है, हमारे सब्जेक्ट संबंधी तो बहुत ही उपयोगी लेख है। प्रीलिमिनरी में तो उपयोगी है ही है, मगर प्रीलिमिनरी के साथ मुख्य परीक्षा में वो हमारे इंटरव्यू लेवल तक आज का जो यह लेख है वो हमारे पर्सनालिटी टेस्ट तक बहुत ही हमें फायदेमंद साबित हो सकता है। इतना अच्छा है, इतना उच्च कोटि का है। On the other side of the cover you can see a symbolic image of a military exercise, maritime exercise की एक सिंबॉलिक इमेज है, जो कि क्वाड संगठन व उन सभ्य देशों के बीच में जो, अ, सिक्योरिटी लेवल पर जो कोऑपरेशन होता है, जो सहयोग होता है, और जो है उसका चिन्ह के रूप में हमने यहाँ यूज़ की है। प्लस यहाँ लेखक ने एक बहुत ही अच्छा व्यू पॉइंट दिया है कि क्वाड आज मात्र सिक्योरिटी एक संगठन तक सीमित है, ठीक है, तो क्वाड को आगे चलकर, अ, एक मिनिस्ट्रियल लेवल तक उसे पहुंचाना होगा, एक समिट लेवल तक पहुंचाना होगा, ताकि along with security other areas of जो कोऑपरेशन है वो भी एक्सप्लोर हो सके। तो पूरी बहुत ही अच्छी तरीके से बात की है आज के लेखक ने। लेकिन तो, अ, जो शुरुआत है वो हम लोग तस्वीर से करेंगे। देखिए, द हिंदू की आज की तस्वीर है, तलमीज़ अहमद आज के लेखक है और वे, जैसे मैंने आपको बताया कि वे फॉर्मर इंडियन एम्बेसडर रह चुके हैं, अ, सऊदी अरेबिया के साथ, वो ओमान के साथ और साथ ही में यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट के साथ। बहुत ही अच्छा लेख है, तगड़ा लेख है। साथ ही अगर विषय संबंधी बात करें, जैसे मैंने आपको बताया कि मुख्य परीक्षा में वो हमारे प्रीलिमिनरी में हमने, अ, अ, जो है हमें उपयोगी हो सकती है, तो मुख्य परीक्षा को समझेंगे जीएस पेपर 2 के साथ संबंधी है और उसमें भी इंटरनेशनल रिलेशन के साथ संबंधी है।
ठीक है कि भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है उसको लेकर क्या नए डेवलपमेंट होंगे, किस तरफी भारत की फॉरेन पॉलिसी है, क्यों उस तरफी है, इत्यादि चीज़ों की जो बात होती है वो इंटरनेशनल रिलेशन का खंड है हमारे सामान्य अध्ययन पेपर दो में, तो उसके साथ बहुत ही नज़दीक से ताल्लुक़ रखता है। साथ ही में हमारे करंट अफेयर्स में भी हमें यह उपयोगी साबित हो सकता है, क्योंकि यहाँ कुछ संशोधन भी ऐसा पेश किया हुआ है जो हमें प्रिलिमिनरी में भी उपयोगी हो सकता है। साथ ही में हमारे मेंस के हमारे आंसर को भी सुशोभित करने के लिए हम लोग उसको उपयोग में ले सकते हैं। तो तगड़ा लेख है, अच्छा लेख है, जिसको हम लोग तीन चरणों में, यानी कि आज का जो एजेंडा है वो तीन चरणों में रहेगा, जिसमें से हम लोग जो संशोधित तत्व है वो यही महत्वपूर्ण बातों में ही बात कर लेंगे। हमारे जो इनपुट्स रहेंगे, वैसे तो काफ़ी सारे जो इनपुट्स है वो हमें लेखक के ओर से ही मिले हैं, तो जो थोड़े बहुत जो हमारे इनपुट्स है वो हम लोग यहाँ महत्वपूर्ण बातों में, यानी कि हाईलाइट्स ऑफ आर्टिकल्स में देखने का प्रयास कर लेंगे। हाईलाइट्स ऑफ आर्टिकल और एज यूजुअल हम लोग जो हमारी शुरुआत है लेख की वो कंक्लूजन से करेंगे, यानी कि उपसंहार से करेंगे या निष्कर्ष से करेंगे। ठीक है, तो करेंगे हमारी चर्चा शुरू निष्कर्ष से। तीन बिंदु में देखने हैं निष्कर्ष में, उसमें से प्रथम बिंदु है चीन विरोधी क्वाड संगठन पर चर्चा। यह चीन विरोधी है, यहाँ मैंने एक एडजेक्टिव लगाया है और उसका जो मीनिंग है वो हम लोग आगे के हमारी चर्चा में उसको सिद्ध करने का प्रयास करेंगे कि कैसे क्वाड जो है वो एंटी चाइना है या जो है एंटी चाइना आइडियोलॉजी के ऊपर बना है। साथ ही भारत को लेकर क्वाड की बात यहाँ की गई है और साथ ही में आगे की राह, यानी कि आगे भारत को क्या करना चाहिए इस क्वाड को लेकर, उसकी भी चर्चा हुई है। चाइना के साथ कैसे संबंध बनाने होंगे, क्या चाइना के साथ जो आज संबंध बिगड़े हैं वो मधुर करने होंगे या जो बिगड़े संबंध है उसे और बदतर करने होंगे। ठीक है, तो इत्यादि चीज़ों पर यहाँ बात हुई है। तो ये कुल मिला के हम लोग इसे निष्कर्ष में लिख सकते हैं। साथ ही में मैंने लेखक का आपको नाम बता दिया, आज का लेख बेनाम नहीं है, बहुत ही प्रतिष्ठित व्यक्ति के द्वारा यह लेख लिखा गया है जो कि एक इंटेलेक्चुअल बीइंग है और साथ ही में एक संशोधक है। तो ये निष्कर्ष की बात रही। प्लस यहाँ हमें यह भी देखना है कि अगर लेख का स्ट्रक्चर देखें तो along with background writer has actually classified the entire article in three portion, यानी कि तीन चरणों में पूरे लेख को राइटर ने अपने आप ही क्लासीफाई किया है अलोंग विथ बैकग्राउंड, यानी कि पूर्व भूमिका। तो अगर मैं यहाँ लिखना चाहूँ structure of article, structure of article, तो सर्वप्रथम तो बैकग्राउंड ही रहेगा।
दूसरा रहेगा इंडिया इन क्वाड, तीसरा रहेगा इंडिया एंड चाइना या इंडिया टाई विथ चाइना कह लीजिए, एंड फोर्थ यानी कि last will be resetting policies, यानी कि क्या स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लाने होंगे। जो जो त्रुटि हम लोग आज क्वाड में देखेंगे, देखिए क्वाड जो है वो नया है, बहुत चर्चित है और एक कक्षा तक अच्छा भी है, वैसी कोई बात नहीं, मगर इसकी भी अपनी त्रुटियां हैं जिसको हम लोग आज इनमें से कुछ त्रुटियों को हम लोग आज यहाँ एक्सप्लोर करने का प्रयास करेंगे। तो बाद में देखेंगे कि क्या क्वाड की भी जो है उसका भी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आज समय की मांग है या नहीं है, या क्वाड में अन्य कोई ऐसा तत्वों को हमें मिलना चाहिए ताकि जो उसका जो प्रभाव है वो अधिक रूप से बढ़ सके। तो इत्यादि चीज़ों पर हम लोग यहाँ आज बात करने वाले। तो ये स्ट्रक्चर ऑफ आर्टिकल है अलॉन्ग विथ बैकग्राउंड। तीन भागों में हम कह सकते हैं, बैकग्राउंड के साथ हम लोग चार भागों में इसे विभाजित कर सकते हैं। प्रत्येक भाग में लेखक ने बहुत ही अच्छा संशोधन पेश किया है हमारे सामने, जो रेडीमेड रूप से हमारी परीक्षा मांगे है उसको संतोषने में जो है सफल बन सकता है। तो देखेंगे, देखिए यहाँ से लेख की महत्वपूर्ण बातें शुरू करेंगे, जिसमें सर्वप्रथम हम लोग बैकग्राउंड की बात से शुरू करेंगे। तो पहले तो देखना है कि लेखक ने यह लेख के आधार को क्वाड के ऊपर पसंदगी ही क्यों उतारी। तो देखिए ऐसा हुआ कि 5 मार्च को जो भारतीय मीडिया में खबरें प्रदर्शित हुई कि ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने साफ तौर से कह दिया कि भाई क्वाड को हमें अब सिक्योरिटी डायलॉग से ऊपर उठा के हमें समिट लेवल तक उसे ले जाना चाहिए, समिट लेवल तक उसे विकसित करना चाहिए। Security level to I am sorry summit level यानी कि ministerial level. In short Australia के प्रधानमंत्री ने इस संगठन के स्कोप को, इस संगठन के प्रभाव को बढ़ाने की बात की। तो ये आधार बना लेखक के इस लेख का। यहाँ से लेखक ने यह पूरा मुद्दा उठाया, इस पूरे मुद्दे को हमारे सामने बहुत ही अच्छी तरीके से संशोधात्मक रूप से समझाने का प्रयास किया। प्लस यहाँ यह भी देखना है कि एक कारण ये भी है कि जो यूएस, आज हमें मालूम है कि सबसे शक्तिशाली देश जो है वो यूएस है। हालांकि पिछले 10-15 वर्षों में मल्टीलेटरल एक ट्रेंड शुरू हो गया है जिसमें कहा जाता है कि प्रत्येक राष्ट्र जो है वो अपने आप में शक्तिशाली है, अपने आप में साहसिक है। मगर अगर आंकड़ों की बात करें, स्टैटिस्टिक्स देखें और अन्य विकास की बात करें, संरचनात्मक विकास की बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट I mean, तो हम लोग यह निष्कर्ष तक पहुंचेंगे कि निसंदेह यूएस जो है वो अन्य राष्ट्रों के मुकाबले काफ़ी सालों आगे है। ठीक है, तो एक तरह से वो जो है सर्वशक्तिमान हम लोग उसे कह सकते हैं, सर्वसत्ताधीश कह सकते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि वहाँ निर्वाचित नई सरकार, वहाँ का जो बिडेन प्रशासन है जो नया निर्वाचित है, जो ट्रंप के बाद उसका चयन हुआ और हमने भी वो बहुत ही हाई प्रोफाइल यूएस इलेक्शंस को ट्रैक भी किए थे, तो उसके तहत जो यूएस प्रशासन आया है उस प्रशासन ने क्वाड को क्वाड को बढ़ाने की, यानी कि इसे विस्तृत करने की या शक्तिशाली बनाने की तैयारी दर्शाई। तो स्वयं यही समाचार नहीं, क्वाड की जो अहमियत थी आज दिन तक उसमें अनेक गुना इजाफा किया, उसमें अनेक गुना बढ़ावा किया। तो अब धीरे धीरे जो सभ्य राष्ट्र है वो भी सतर्क हो गए, क्योंकि उन लोगों को भी लगने लगा कि नहीं, America wants to continue this Quad structure, America wants to continue this Quad grouping. तो उन लोगों के पैर में भी ताकत आई और उन लोगों के आप समझ लीजिए कि उनको एक प्रकार की हिम्मत आई। प्लस यहाँ ये भी ये भी देखना है कि पिछले कुछ दिनों पहले यूएस के स्टेट डिपार्टमेंट ने बहुत ही अच्छी तरीके से क्वाड को नवाजा और कहा कि ये आज का जो क्वाड है वो दरअसल एसेंशियल मोमेंटम है आज का, एसेंशियल एंड इंपॉर्टेंट पोटेंशियल है। साफ तौर से यूएस के स्टेट डिपार्टमेंट के द्वारा यह स्टेटमेंट आया और उसमें उन्होंने क्वाड को कुछ इस तरह दर्शाया कि यह एक प्रकार की आज की ज़रूरियात है, आज की गतिशीलता है जो अनिवार्य है और साथ ही में इम्पोर्टेंट पोटेंशियल है, यानी कि महत्वपूर्ण सक्षमता है। ठीक है, तो कहने का तात्पर्य यह है कि इस रुख को देख के हम लोग यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यूएस क्वाड को बढ़ाने के पूर्ण रूप से मूड में है, पूर्ण रूप से उसके सहयोग में है। वो क्वाड की पॉसिबिलिटीज़ को, उसका स्कोप को आगे के समय में निसंदेह उसे बढ़ा सकता है, उसमें कोई शंका का स्थान नहीं है। साथ ही में हमें यह भी देखना है कि भारत को जो आज क्वाड में शामिल होना पड़ रहा है, इनके पीछे कुछ कारण है, जिसमें ब्रीफली हम लोग दो कारणों को देख सकते हैं या तीन कारणों को देख सकते हैं, जिसमें से दो प्रत्यक्ष रूप से चीन के साथ संबंधी है और एक जो है वो अप्रत्यक्ष रूप से यानी कि परोक्ष रूप से चीन के साथ संबंधी है। देखिए कैसे, सबसे प्रथम कारण चीन की घुसखोरी। कहाँ? दो महत्वपूर्ण क्षेत्रों में, जिसमें से ए ही कह दीजिए साउथ एशिया में और दूसरा इंडियन ओशन रीजियन में। ठीक है, साउथ एशिया में जो चीन ने जो अपना आक्रामक वलन दिखाने की शुरुआत की है, प्लस जो छोटे-छोटे अन्य जो उसके पड़ोस के जो प्रादेशिक राष्ट्र है जो कि आमतौर पे चीन से बहुत ही छोटे हैं, तो उन लोगों को डरा धमका के, उन लोगों को परेशान करके वो अपना प्रभुत्व वहाँ जमाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही में इंडियन ओशन रीजियन जिसमें भारत के काफ़ी सारे हित निहित है, तो उस पूरे प्रदेश को भी जो है प्रभाव में लाने की कोशिश चीन के द्वारा यहाँ की जा रही है। तो ये एक प्रथम कारण माना जाता है, यह एक प्राथमिक कारण माना जाता है। प्लस यहाँ दूसरे कारण में चीन की जो बहुत ही महत्वाकांक्षी लॉजिस्टिक योजना है जिसे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव कहा जाता है, हाल ही में उसे पहले ओ बी ओ आर यानी कि one belt one road initiative कहा जाता था। हालांकि वो नाम थोड़ा बहुत ही इंपीरियलिस्टिक था, तो इसीलिए चीन ने उसको चेंज कर दिया और आज फिलहाल इसे बी आर आई यानी कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के नाम से जानते हैं। वो ऐसा ब्रांडिंग करते हैं कि यह एक लॉजिस्टिक प्रोजेक्ट है, यह एक ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है जिसके तहत चीन पूरे यूरेशिया में और साथ ही में यूरोप में, या आप समझ लीजिए कि पैसिफिक क्षेत्र में पहुंचने की तैयारी कर रहा है, जिसे बी आर आई के नाम से जानते हैं। ठीक है, और इसी योजना के तहत जिसका भारत आज विरोध कर रहा है, क्योंकि इस योजना के तहत इसके कुछ ऐसे अंग है जिन अंगों में भारत की ज़मीन जो है वो अवैध रूप से छीनी जा रही है, भारत की ज़मीन पर अवैध रूप से कब्जा हो रहा है। तो यहाँ एक कारण ये भी है भारत का इसके प्रति असहमति दर्शाने का, और दूसरा कारण है, दूसरा थोड़ा महत्वपूर्ण कारण है, और ये है कि चीन जो है वो दरअसल भारत को या भारत के जो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस है, ठीक है, यह पूरे इंडियन ओशन रीजन में या पूरे साउथ एशियन रीजन में उसको भी हड़प रहा है। जैसे श्रीलंका के कोई बंदर ले लीजिए, पाकिस्तान का गोंदर, ग्वादर बंदर हमने देखा था, श्रीलंका का भी हमने हम्बनटोटा बंदर देखा था, ठीक है, प्लस अंडमान निकोबार के जो करीब करीब के जो अनहैबिटेटेड आइलैंड्स है उसके ऊपर आज चीन जो है वो अपनी नज़र कायम कर रहा है। प्लस इस बी आर आई के तहत स्ट्रेटेजिक लोकेशंस के ऊपर स्ट्रेटेजिक लोकेशंस के ऊपर हावी हो रहा है। ब्रांडिंग कर रहे हैं ये लोग एज ए लॉजिस्टिक, मगर पूरी दुनिया को मालूम है, छोटे बच्चे से लेके सभी जो थोड़े जो है जो चिंतन करने वाले लोग हैं उन सबको मालूम है कि यह चीन का एक दिखावा है लॉजिस्टिक का। तो असल में वास्तविक रूप से उसकी योजना जो है वो थोड़ी सी आप समझ लीजिए कि छलपूर्ण है। ठीक है, यह छल के रूप से चीन जो है वो आपातकालीन समय में, युद्ध के समय में पूरे विश्व के ऊपर हावी होना चाहता है, पूरे विश्व के राष्ट्रों के ऊपर हावी होना चाहता है, अपना प्रभाव उसके उनके ऊपर दबाना चाहता है। तो ये दो कारण प्रत्यक्ष रूप से चीन के साथ संबंधी है, प्रत्यक्ष रूप से चीन के साथ संबंधी है प्रत्यक्ष रूप से। और जो तीसरा कारण यहाँ दिया गया है लेखक के द्वारा, उसके द्वारा कहा जाता है कि यूएस जो है वो आज भारत की मदद कर रहा है, या समझ लीजिए कि अगर भारत की सिक्योरिटी की बात आए, भारत की सुरक्षा की बात आए, then US is the only option, only best option. US is only best option for Indian security. ठीक है, और यहाँ अगर देखें तो चीन जो है वो परोक्ष रूप से इसका कारण है, क्योंकि भारत को सिक्योरिटी की क्यों जरूरत पड़ रही है? उनके झगड़ाखोर पड़ोसियों से बचने के लिए, उनके झगड़ाखोर पड़ोसियों की जो हरामी नीतियां हैं उनसे बचने के लिए। तो यहाँ उनके झगड़ाखोर भारत के पड़ोसी कौन-कौन से हैं? तो एक है पाकिस्तान और दूसरा है चाइना। पाकिस्तान तो ना समझ है, वो दुर्बल भी है, तो वो हमारे लिए कोई चुनौती नहीं है, ठीक है। मगर चीन जो है वो परिपक्व है, साथ ही में शक्तिशाली है और साथ ही में छलपूर्ण है, तो ये हमारे लिए बहुत ही बड़ा खतरा है। तो यहाँ चीन हमारे परोक्ष रूप से तीसरे कारण में भी जिम्मेदार है कि हम लोग हमारी नीति को क्वाड की तरफ उसे जो है लीन कर रहे हैं, क्वाड की तरफ हम लोग जो है पूरा देश जो है या हमारी जो पूरी विदेश नीति है वो दरअसल चल रही है। तो ये सारी बात हुई जो है पूर्व भूमिका की। अब हमें यहाँ प्रथम मुद्दा देखना है जिसके तहत लेखक ने काफ़ी सारे संशोधनों को पेश किया, मगर उसको देखने से पहले हम लोग यहाँ कुछ मैप्स को देख ले, कुछ मैप्स को स्टडी कर ले, यह आप भी देख सकते हैं। इंटरनेट के ऊपर आज हम लोग डिजिटल युग में जी रहे हैं तो काफ़ी सारा काम जो है यह हमारी डिजिटलाइजेशन ने सरल कर दिया है। काफ़ी चीज़ों तक हम लोग पहुँच सकते हैं, काफ़ी चीज़ें हम तक पहुँच सकती है। तो इन सारी जो है गतिविधियों से आज हमारी, हमारा जो अभ्यास है वो दरअसल बहुत ही सरल हो चुका है। तो इसके तहत हमें देखना है कि देखिए यह पूरा वेस्टर्न पैसिफिक क्षेत्र है, वेस्टर्न पैसिफिक क्षेत्र, या इसे आप पश्चिम प्रशांत क्षेत्र कह सकते हैं, पश्चिम प्रशांत क्षेत्र। ठीक है, देखिए यहाँ जापान भी है, यहाँ कई सारे छोटे देशों भी शामिल है, जिसमें इंडोनेशिया है, वियतनाम है, लाओस है, मलेशिया है, फिलीपींस है, कई सारे हैं, ऑस्ट्रेलिया भी है और यूएस भी यहाँ मौजूद है। ठीक है, तो भारत एक ही ऐसा देश है कि जो वेस्टर्न पैसिफिक रीजन का भाग नहीं है, मगर फिर भी वो क्वाड संगठन का भाग है। तो यही अपने आप में भारत की एक भौगोलिक स्थिति है, जो स्थिति ने भारत का महत्व इस पूरे ग्रुपिंग में अनेक गुना बढ़ा दिया है, अनेक गुना। प्लस अगर यहाँ देखें तो ये थोड़ा इस रीजन का मैग्नीफाइड व्यू है, जिसमें हमें ऑस्ट्रेलिया भी थोड़ा करीब दिख रहा है और साथ ही में चीन या उसके ऊपर का जो मंगोलिया है या अन्य यहाँ जापान है, यहाँ कोरिया है। ठीक है, तो यह सारी चीज़ें जो है वो हमें थोड़ी मैग्नीफाइड रूप से देखने को मिलती है। तो ये पूरा वेस्टर्न जो पैसिफिक रीजन है वो ये है। ठीक है, और यहाँ चीन के द्वारा घुसपैठ हो रही है, अवैध रूप से घुसपैठ हो रही है, अवैध रूप से एनक्रोचमेंट हो रही है, trespassing of other nations property हो रही है। तो इसी के मद्देनजर रखते हुए यूएस ने क्वाड को सम्मानित किया और उसके कद को बढ़ाने की बात की, साथ ही में भारत के कद को भी, उसकी भौगोलिक परिस्थिति को लेकर भारत के कद को भी बढ़ाने की यूएस ने बात की। ठीक है, तो ये परिस्थिति है। प्लस हमें यहाँ ये भी देखना है कि पिछले चार वर्षों से 2017 से क्वाड सभ्य राष्ट्रों के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है। मैरीटाइम जो सिक्योरिटी कॉरपोरेशन है वो चारों के चारों जो राष्ट्र है वो बहुत ही अच्छी तरीके से एक दूसरे के साथ निभा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। तो चाइना इससे घिनाया हुआ है और इसका अगर हमें जो है देखना है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखने हैं, तो आप भारत के उत्तरीय क्षेत्रों में चले जाइए। भारत के जो उत्तरीय हिमालय क्षेत्र है जो चीन के साथ जुड़े हुए हैं, वो पूरा जो एरिया है वहाँ चीन लगभग लगभग 2018 से आक्रमणकारी जो वलन है वो दिखा रहा है, उसकी नीतियां जो है वो आक्रमणकारी रह रही, रहती है आजकल। राइट फ्रॉम 2018 जब हमने स्टैंड ऑफ देखा था डोकलाम, फिर उसके बाद 2020 में गलवान, और गलवान के बाद a series of a multiple stand off between Indian soldiers and their Chinese counterpart. ठीक है, तो ये जो आक्रामक वलन है वो दरअसल इसके लिए ही जवाबदार है, ऐसा विशेषज्ञों के द्वारा कहीं ना कहीं माना जा रहा है। प्लस ये तो बात हुई क्वाड के साथ भारत की जो है मैरीटाइम सिक्योरिटी एक्सरसाइज, मगर अगर अन्य रीजनल देशों के साथ देखें, जिसमें मैंने आपको फार ईस्ट एशिया के कुछ देशों के नाम दिए, जिसमें मलेशिया है, फिलीपाइंस है, इंडोनेशिया है, या आप समझ लीजिए कि कई सारे हैं, ठीक है, लाओस है, वियतनाम है, तो इनके साथ भी भारत आज नवल कॉरपोरेशन बढ़ा रहा है। डिफेंस टाइज जो है वो इन रीजनल जो अन्य राष्ट्र है उनके साथ भी भारत ने एक्सटेंड कर दिया, भारत ने विस्तृत कर दिया। भारत मात्र क्वाड के ऊपर ही निर्भर नहीं है, तो ये भी यहाँ लेखक ने हमें सुनिश्चित करवाने का प्रयास किया है। साथ ही में लेखक ने यहाँ यह भी बोला कि कुछ साल तक, पूर्व के कुछ साल तक, आज तो भारत सुस्पष्ट है, मगर पूर्व के कुछ साल तक भारत जो है वो असमंजस में था, और ये असमंजस कुछ ऐसी थी कि क्या क्वाड के साथ जुड़ा जाए, क्वाड के साथ जुड़ा जाए, क्योंकि एक मान्यता ऐसी भी है कि क्वाड चीन विरोधी संगठन है, चीन विरोधी संगठन, तो क्या भारत को खुल के ऐसे चीन विरोधी संगठन का साथ देना चाहिए? और ऐसे वातावरण में, ऐसी सिचुएशन में, ऐसी परिस्थिति में जब चीन और भारत आंतरिक सीमा शेयर कर रहे हैं, चीन भारत इंटरनेशनल बॉर्डर लगभग लगभग 3500 किलोमीटर लंबी बॉर्डर है हमारी, 3500 किलोमीटर लंबी बॉर्डर हम लोग शेयर कर रहे हैं, तो क्या हमें ऐसे चीनी विरोधी संगठन को अपनाना चाहिए, उसके तरफ हमें सहमति दिखानी चाहिए या नहीं दिखानी चाहिए? मगर धीरे धीरे चीनी आक्रमणकारी नीतियों को देख के, चीनी चीनी का जो रुख है, ठीक है, उसको देख के हम लोग धीरे धीरे क्वाड तरफी अब हो गए हैं। प्लस यहाँ नरेंद्र मोदी ने 2018 में प्रोबेबली शांगरी ला जो डिक्लेरेशन हुआ, उसमें स्वयं हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सुस्पष्ट किया कि भाई जो वेस्ट पैसिफिक जो क्षेत्र है वो दरअसल कोई पॉलिटिकल डायलॉग नहीं है, कोई एंटी या कोई एंटी नेशन डायलॉग नहीं है, ठीक है, मगर ये एक सामान्य सी भौगोलिक परिभाषा है, भौगोलिक परिभाषा मात्र है, ठीक है। तो विश्व को इससे डरने की जरूरत नहीं है। प्लस नरेंद्र मोदी जी ने यह भी सुस्पष्ट किया, यह भी क्लियर किया कि ये कोई लिमिटेड राष्ट्रों का कोई संगठन नहीं है, इसमें काफ़ी सारे राष्ट्र जुड़ सकते हैं और ये तो एक प्रादेशिक एक सहयोग संगठन है, ना कि कोई किसी देश के विरोधी संगठन है, ठीक है। हमारे प्रधानमंत्री को भी यह बात को जो है पब्लिक इंटरफेस में इसको सुस्पष्ट करना पड़ा, इसे क्लियरियन करना पड़ा, तो ये भी यहाँ हमें देखना चाहिए। मगर आज परिस्थिति ये है कि भारत जो है वो भी अब सहमत हो गया है कि क्वाड का जो पूरा जो संगठन है, क्वाड का जो स्ट्रक्चर है, उसे थोड़ा जो है बियॉन्ड सिक्योरिटी लेवल ले जाने का समय आ गया है, वो आज भारत भी मान रहा है। बियॉन्ड सिक्योरिटी लेवल माने के समिट लेवल तक, यानी कि मिनिस्ट्रियल लेवल तक जो टॉक्स होते हैं between different ministers of the member nations, ठीक है, वहाँ तक ये सहयोग अब ले जाना चाहिए। और सिक्योरिटी के बाहर के जो क्षेत्र है, ठीक है, जो राष्ट्र के हित में है, राष्ट्र के फायदे में है, उन क्षेत्रों को भी साथ में यहाँ लेकर चलना चाहिए। उनके बीच में भी जो है उन क्षेत्रों में भी राष्ट्रों के बीच में संगठन या संगठन के सभ्य जो है वो काम करे, ऐसी यहाँ आशा रखी जा रही है। प्लस जैसे हमने आपको बताया कि भारत एकमात्र प्रशांत क्षेत्र के, पश्चिम प्रशांत क्षेत्र के बाहर का देश है, बाहर का राष्ट्र है, तो कहीं ना कहीं भारत के दुर्गम उत्तरीय हिमालय क्षेत्रों में जो आज चीनी आक्रमण हो रहा है, जो आज चीनी दबाव हो रहा है, वो कहीं ना कहीं इससे ही जो है प्रेरित है। इसका कारण यही है कि भारत क्वाड के तरफ जा रहा है, क्वाड को सहमति दे रहा है, तो चीन रिटेलिएट कर रहा है, चीन हमारे सामने जो है वो उसका प्रतिरोध कर रहा है, उसका उसकी तरफ से वो हमें विरोध दर्शाने का प्रयास कर रहा है। तो ये पूरी बात रही यहाँ पहले चरण की। अब अगर दूसरे चरण की बात देखें तो दूसरे चरण में देखना है कि भारत और चीन का क्या हाल है, ठीक है। तो हमें यही देखना है कि वर्तमान परिस्थिति जो है वो भारत और चीन के बीच में बहुत ही अशांतिपूर्ण है, दोनों के बीच में जो हारमोनी है वो गायब सी हो गई है। और जो मैंने आपको बात बताई 2018 की, जो डोकलाम स्टैंड ऑफ हुआ, it was a Longest stand off between both the armies, it was actually lasted 70 to 75 days. तो यह डोकलाम स्टैंड ऑफ से ही यह बात की शुरुआत हो चुकी थी। ऐसा कई विशेषज्ञों को लगता है, इंक्लूडिंग मुझे भी यही लगता है कि ये जो डोकलाम स्टैंड ऑफ है यही चीन के विरोध की, किस नीति के विरोध की, भारत के क्वाड तरफी होने की नीति के विरोध की यह जो है पहला प्रमाण हमें डोकलाम में मिलता है। फिर बाद में बीस, 20 जून को गलवान क्लैशेस, गलवान वैली क्लैशेस, जिसमें 20 भारतीय सैनिक वीरगति को जो है प्राप्त हुए और वहीं 35 से 40 सैनिक जो है वो भारतीय बहादुर सैनिकों के द्वारा मारे गए। ठीक है, तो ये भी एक इसका ही अंश है, यह चीन के विरोध का ही अंश है, भारतीय नीतियों के तरफी विरोध का जो अंश है वो हमें गलवान में भी देखने को मिलता है। और जैसे मैं आपको बताया कि after Galwan there is a series of stand off, अलग अलग चुसुल सेक्टर ले लीजिए लद्दाख का या अरुणाचल प्रदेश का कोई सेक्टर ले लीजिए, सारे सेक्टर में there was a series of stand off, military stand off between Indian army and People's Liberation Army of China. तो ये बात है, ये परिस्थिति है। प्लस अगर आगे देखें तो हमें यहाँ ये भी सुनिश्चित करना है कि ऐसा नहीं है कि क्वाड जो है वो सर्वगुण संपन्न है। ठीक है, क्वाड में भी अपनी त्रुटियाँ हैं, अपने स्ट्रक्चरल जो है कुछ कॉम्प्लिकेशंस है जिसको हम आगे एक्सप्लोर करेंगे, मगर उससे पहले हम उसी, उसकी उपयोगिता देख लेते हैं कि वो भारत के संदर्भ में कितना उपयोगी है, कितना महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। देखिए, सर्वप्रथम मुद्दा ये है कि यूएस भारत को बहुत ही एक अच्छे सहयोगी की के रूप में पहचानता है। यूएस भारत को एक अच्छे सहयोगी के रूप में पहचानता है। ठीक है, यूएस कहता है कि भारत जो है वो हमारा बहुत ही अच्छा पार्टनर बन सकता है आगे के दिनों में, क्योंकि भारत, यूएस जो है वो चीन विरोधी बात करता है, तो चीन विरोधी उसे भारत का सहयोग बहुत ही अच्छा मिलता है, क्योंकि भारत का भौगोलिक स्थान स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, भारत की जो साइज़ है वो भी अपने आप में बहुत ही अच्छी है, भारत की इकोनॉमी की साइज़ वो भी अपने आप में बहुत ही अच्छी है। तो एक परफेक्ट पार्टनर यहाँ यूएस को दिख रहा है भारत में, भारत के रूप में। और यूएस अपने आप में एक रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर का हिमायती है, इसकी वकालत करता है। रूल बेस्ड होना चाहिए, ठीक है, नियम आधारित विश्व की व्यवस्था बननी रहनी चाहिए या होनी चाहिए, ऐसा यूएस का मानना है। मगर यहाँ एक गंभीरता ये है कि ये रूल बेस की जो बात करता है यूएस, यही रूलों को सबसे ज्यादा तोड़ता है। US violates laws himself, अपना आप ही यूएस जो है वो नियम तोड़ता है। तो यहाँ ये भी एक चिंता प्रकट होती है कि आज यूएस भारत को खींच रहा है अपनी ओर, तो कल को भारत को धक्का भी देगा। जब उसकी ज़रूरत, उसका स्वार्थ जब पूर्ण हो जाएगा तो वो भारत को धक्का देगा। मगर भारत कहाँ जा सकता है? भारत तो चीन के साथ आंतरिक जो है रूप से अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़ा हुआ है, जो कि यूएस नहीं है या ऑस्ट्रेलिया नहीं है या जापान नहीं है। तो भारत को यहाँ यह भी सुनिश्चित करना है कि क्या यूएस तरफी या क्वाड तरफी पूर्ण रूप से झुकना चाहिए या चीन के साथ भी अच्छी तरीके से रहना चाहिए। एक पैर यहाँ चीन के पास भी रखना चाहिए और एक पैर वहाँ क्वाड में रखना चाहिए। तो ये भारत को सोचना है और ये भारत के लिए एक धर्म संकट की परिस्थिति हो सकती है, जिसको लेकर कई सारे विशेषज्ञों के बीच में भी कई सारी बातें होती है और काफ़ी सारे लोगों को इसका कुतूहल है, इसकी जिज्ञासा है। प्लस यहाँ हमें यह भी देखना है कि अगर भारत चीन के संबंधों की बात करें तो 2020 में बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, 2020 में जब कोरोना महामारी पूरे विश्व में फैल रही थी और कहा जा रहा था कि संभवतः यह चीन से ही निकली है, पूरे विश्व में फैली है, तो चीन को इसका प्राथमिक जवाबदार या जिम्मेदार माना जाता है। तो इसी बीच वर्ष 2020 में भारत का नंबर वन ट्रेड पार्टनर चीन बनकर उभर आया, China number one trade partner with a two way trade of approximately 77 billion US dollar, two way trade. ये परिस्थिति है आज, ठीक है। और आगे के समय में भी भारत और चीन के साथ व्यापार बढ़ सकते हैं। यहाँ भारतीय सरकार के द्वारा भी आत्मनिर्भर भारत की नीति लागू हो चुकी है। आत्मनिर्भर भारत, मेक इन इंडिया तो 2015 से ही लागू हो गई है। मेक इन इंडिया जो कि सारी नीतियाँ चीनी विरोधी है, ठीक है। मगर फिर भी इन सबके बीच में भारत का 2020 का सबसे नंबर वन वाणिज्यिक सहयोगी या ट्रेड पार्टनर चीन बनकर उभरा है with a two way trade of dollar 77 billion, US dollar 77 billion. तो आप लोग यह ट्रेड की साइज भी समझ सकते हैं। प्लस यहाँ यह भी देखना है कि आज जो यूएस और चीन के बीच में जो व्यापार चल रहा है, यह व्यापार में भी आज चीन को फायदा हो रहा है। अमेरिकी इन्वेस्टर्स चीन की कंपनियों में बेशुमार पैसे निवेश कर रहे हैं और कह भी रहे हैं कि हम लोग चीनी कंपनियों में निवेश करना नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि चीनी कंपनियां बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है, बहुत ही अच्छा हाई वैल्यू रिटर्न देती है बहुत ही कम समय में, तो कुल मिला के प्रॉफिटेबल है। तो हम लोग चीनी को बिजनेस देंगे, चीनी को कैपिटल देंगे, ताकि हमारी नेटवर्थ में भी, हमारी जो संपत्ति है, हमारी जो प्रॉपर्टी है उसमें भी इजाफा हो सके। भले ही वहाँ का जो प्रशासन है, ऑफिशियल प्रशासन, वो चीनी विरोधी बात करता है, मगर वहाँ के जो निजी इन्वेस्टर्स हैं वे एक्चुअली चीनी तरफी है। वहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट या उद्योगपति अमेरिका के चीनी तरफी है। तो आज कुल मिलाकर यूएस चाइना ट्रेड में फ़ायदा जो है वो चीन को मिल रहा है, भारी फ़ायदा मिल रहा है, और इसका जो जवाब है वो चीन अपनी आक्रमणकारी नीतियों में देगा, क्योंकि आफ्टर ऑल वे जो सारे पैसे आते हैं चीन के पास वो चीन डिफेंस में ही लगाता है। अलग अन्य राष्ट्रों के मिलकतों को, अन्य राष्ट्रों की जो है सीमाओं को एनक्रोच करने में, उसे ट्रेसपास करने में ही लगाता है। ठीक है, तो और ऐसे बी आर आई जैसे जो है अपने महत्वाकांक्षी छलपूर्ण मिशनों को, लॉजिस्टिक जैसी अच्छी चीज़ों को के साथ उसको ब्रांडेड करके वो मार्केट में बेचते हैं। तो यही चीनी प्रोपोगंडा है जिसको अधिक फ्यूल मिल सकता है, क्योंकि यहाँ आप लोग ट्रेड का यह जो पूरा सीन है वो देख सकते हैं। प्लस यहाँ एक हमारे सामने अनुमान है जिसके तहत कहा जाता है कि अमेरिका के इन्वेस्टर्स आज टोटल एक ट्रिलियन का निवेश चीनी इक्विटी में कर रहे हैं या उसका ऑलरेडी है। तो यह बहुत ही बड़ा फिगर है। American investors, US dollar one trillion of अमेरिकी इन्वेस्टर्स इन चाइनीज इक्विटी। और रैंडमली एक यहाँ सर्वेक्षण भी प्रदर्शित हुआ है जो कि बहुत ही अनफॉर्मल तरीके से किया गया था, मगर यहाँ से हमें कोई आइडिया मिल सकता है। तो अकॉर्डिंग टू दैट सर्वे कहा जाता है कि पचहत्तर फीसदी अमेरिकी जो निवेशीकार है वे चाइनीज कंपनी में अपने पैसे लगाने के लिए टिल टुडे राजी है। ठीक है, आज के दिन भी पचहत्तर फीसदी वहाँ के जो उद्योगपति है, वहाँ के उद्यमी है, वो चीनी कंपनियों में जो है चीन के साथ संबंध बढ़ाने में, व्यापारी संबंध बढ़ाने के लिए राजी है। उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि धंधा मिल रहा है, मुनाफा मिल रहा है और समृद्धि हो रही है। तो अमेरिकी जो निजी इन्वेस्टर्स है, निजी एंटरप्रेन्योर्स है, वे लोग चीन के साथ भरपूर व्यापार कर रहे हैं और आगे भी वे ऐसे ही व्यापार करेंगे। तो ये पूरी बात है और ये पूरा चरण जो है वो मैं टाइज विथ इंडिया के चरण में देखी ये सारी बातें। अब हमें तीसरे चरण में देखना है कि कैसे यह पॉलिसीज़ को रिसेटिंग किया जाए, और इसके लिए मैं आपको लेख की एक जो मैंने इस चर्चा में ही शुरुआत में ही बात बोली थी उसको फिर से याद करवाना चाहता हूँ कि क्वाड जो है उसमें अमेरिका सर्वशक्तिमान है, पहले तो पूरे विश्व में वो हमने देखा, मगर क्वाड में भी वही सर्वशक्तिमान है। क्वाड दरअसल अमेरिकी केंद्रित या केंद्रीय आप कह सकते हैं। अब अमेरिका की पोजीशन देखें, देन हमें देखना है कि जो ग्लोबल इंटरेस्ट है पूरे विश्व के हित, इंक्लूडिंग जो है कोई राष्ट्र तो सम-, समझ गए हम लोग सारे राष्ट्रों के हित, मगर उन राष्ट्रों के अलग-अलग वर्गों के हित, जैसे एंटरप्रेन्योर्स के, जैसे आईटी डेवलपर्स के, जैसे आप समझ लीजिए कि क्रूड मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के, जैसे हथियार बनाने वाली कंपनीज के, ठीक है, तो सारे जो वैश्विक हित है वो अमेरिका में निहित है, ग्लोबल इंटरेस्ट। वहीं अमेरिका की जो नीति है वो at the end of the day ऐसी ही नीतियां इंप्लीमेंट करेंगे, ऐसे ही चीज़ों के ऊपर, अ, वे चर्चा करेंगे, वे विचार करेंगे कि जो उन लोगों को फायदेकारक हो, यानी कि सेल्फ सेंटर्ड। और उसमें कोई गलत बात नहीं है। At the end of the day सारे नेशंस यही करते हैं, अच्छी अच्छी बातें करते हैं, अच्छे अच्छे समिट्स में हिस्सा लेते हैं, बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी होटलों में रहते हैं, वहाँ बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करके at the end of the day राष्ट्र जो है वो ऐसा ही डिसीजन लेगा जो अपने राष्ट्र के हित में हो, अपने राष्ट्र के लिए, अपने राष्ट्र के लोगों के लिए हितकारी हो, ठीक है। अपने राष्ट्र को नुकसान करके वो अपनी प-, जो पर्सनल डिप्लोमेसी है उसको एक्सटेंड नहीं करेंगे, उसका डेवलप नहीं करेंगे। तो ये यहाँ हमें समझना है। और हमने काफ़ी सारी बार ग्रोथमोड UPSC के ही इसी प्लेटफॉर्म पर, यानी कि रिसर्च editorialanalysis में ही काफ़ी सारी मुद्दों पर बात करते हुए हमने यह चर्चा कई बार की है कि at the end of the day राष्ट्र यही, अ, जो है निर्णय लेगा जो उसके हित में हो, उसको हितकारी हो, ठीक है। तो अमेरिकन पॉलिसी यहाँ सेल्फ सेंटर्ड है। प्लस अमेरिका की जो मैंने बात की कि आज भारत को खींच रहा है, कल को वो भारत को धक्का भी दे सकता है। जब उसके स्वार्थ पूर्ण हो जाए तो वो भारत को धक्का भी दे सकते हैं। तो यहाँ भारत को यह भी सुनिश्चित करना है कि जो चीन के साथ संबंध बिगड़े हैं रिसेंट पास्ट में, क्या उसको अच्छे करे या क्वाड की तरफ ही, अ, जो है एक तरफी निर्णय ले ले कि भाई क्वाड के साथ ही जाना है, तो ऐसा करके चीन के साथ संबंधों को और बदतर बनाए। तो यहाँ भारत के सामने भी एक विकट परिस्थिति है, एक धर्म संकट की परिस्थिति है जिसमें भारत, अ, चीन को, अ, जो है यह कब्जो, तो उसमें भारत को यह एक निर्णय अच्छी तरीके से यहाँ लेना है। प्लस यहाँ ये भी बात है कि भारत को भी काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिली है पिछले कुछ दिनों में, कुछ वर्षों में। जैसे आप लद्दाख का देख लीजिए, गलवान वैली क्लासेस जो है उसमें से हमने, हमें यही सीखना है कि हमें प्रायोरिटी किसको देनी है सर्वप्रथम, priority to whom, what are Indian interest, and state of foreign policy. ठीक है, यह तीन चीज़ों को भारत को एड्रेस करना है। यहाँ भारत की थोड़ी भूलें हैं, थोड़ी त्रुटियाँ हैं, जो हमें लद्दाख में जो स्टैंड ऑफ हुआ, मिलिट्री स्टैंड ऑफ, उनसे जानने का अवसर मिला है, जिसमें से हमें सर्वप्रथम देखना है कि प्रायोरिटी किसको दे, क्वाड को दे कि विश्व का सर्वशक्तिशाली देश अमेरिका जब भारत को कहता है कि भाई आप क्वाड को ज्वाइन कर ले, जो कि एक एंटी चाइना एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके ही एक जो है आइडियोलॉजी के एक आप समझ लीजिए उसकी चैनल में काम करता है। ठीक है, तो या भारत को अपने जो नेबर्स है, जो फिजिकली कनेक्टेड है, बॉर्डर से कनेक्टेड है, लंबी लंबी बॉर्डर है तीन हज़ार चार हज़ार किलोमीटर की, कि उसको प्रायोरिटी देनी है, तो भारत को यहाँ सबसे पहले यह सुनिश्चित करना होगा। प्लस यहाँ ये भी चिन्ह दिखा दिया, बहुत ही खराब किस्म का रिमाइंडर देके, बहुत ही रूड रिमाइंडर देके, जब वे लद्दाख में पहुँच गए तब हमें एहसास हुआ कि हमारा असल हित जो है वो हमारे उत्तरीय क्षेत्र में है, जो चीन के साथ संबंधी है, प्रत्यक्ष रूप से संबंधी है ज़मीन से, नहीं कि वेस्टर्न पैसिफिक सेक्टर में जो हमारे से कई सैकड़ों माइल दूर है। तो ये यहाँ चीन ने हमें बहुत ही रूड रिमाइंडर 2020 में ही दे दिया था। फिर उसके बाद व्हाट आर इंडियन इंटरेस्ट, जिसकी बात मैंने की, भारतीय इंटरेस्ट उत्तरीय क्षेत्र में है जहाँ चीन के साथ फिजिकल बॉर्डर है, नहीं कि वेस्ट पैसिफिक क्षेत्र में जहाँ मात्र अमेरिका को पसंद नहीं कि चीन का कद बढ़ रहा है उस पूरे क्षेत्र में। ठीक है, इसलिए हम लोग अमेरिका की मदद करें, तो यहाँ ये भी हमें सुनिश्चित करना है। प्लस यहाँ स्टेट ऑफ फॉरेन पॉलिसी की भारत की जो विदेश नीति है उसका स्टेट क्या रहना चाहिए, उसकी क्या अहमियत है। तो यहाँ लेखक ने यह बहुत ही सुस्पष्ट किया और बहुत ही अच्छी तरीके से हमें बताया कि किसी भी देश हो, यहाँ भारत को तो उन्होंने ट्रिगर नहीं किया पर्सनली, मगर कहा कि किसी भी देश के लिए फॉरेन पॉलिसी जो है वो सबसे ऊपर रहनी चाहिए, उसकी डोमेस्टिक पॉलिसीज काफ़ी नीचे आएगी, सबसे ऊपर फॉरेन पॉलिसीज रहेंगी। और यहाँ एक और भी बात, एक और भी महत्वपूर्ण मुद्दा लेखक ने बोला कि यह फॉरेन पॉलिसीज में राष्ट्र का हित देखना चाहिए, यहाँ राजनीतिक हितों की बात नहीं करनी चाहिए। जो आमतौर के भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में जो डेमोक्रेटिक प्लूरलिज्म हमें देखने को मिलता है, तो वो यहाँ नहीं होना चाहिए और राष्ट्र के हित में ही बात होनी चाहिए। जो राष्ट्र के हित में हो वो सर्वसहमति से उसका निर्णय करना चाहिए। तो ये यहाँ लेखक ने सुस्पष्ट किया। तो आज की इस पूरी बात में बहुत ही हमें अच्छा संशोधन देखने को मिला। साथ ही में यह अपने आप में ही एक उच्च कोटि का प्रबंध था और ये इतना अच्छा प्रबंध था कि मुख्य परीक्षा हमारी और उसके साथ साथ हमारी प्रीलिमिनरी दोनों के लिए हमें बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। काफ़ी सारी चीज़ें देखी, तीन चरणों में जो पूरा लेख यहाँ हमारे सामने प्रस्तुत था उस चरणों में ही देखा, मगर हमारे समझने के सहूलियत के लिए हमने इस लेख को अलग अलग बिंदुओं में तोड़ दिया ताकि हमारी समझ और बेहतर हो सके और हम लोग टू द पॉइंट इस पूरी लेख की चर्चा कर सके। अब आज वक्त है आज के प्रिलिमिनरी प्रश्न का। आज दो प्रश्न है, मेंस का भी प्रश्न यहाँ से अच्छा निकलता है और प्रिलिमिनरी का भी निकलता है। दोनों को देखते हैं, दोनों की प्रैक्टिस आपको करनी है अपनी तरीके से और उनके जो जवाब है वो हमें यहाँ हमारे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको लिखने हैं। हमारी तरफ से इसके सही जवाब आपको कुछ ही जो है घंटों में, इस प्रीमियर के सेशन होने के कुछ ही घंटों में आपको मिल पाएंगे। देखिए, प्रीलिम का सवाल आज हमारे सामने, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन हमारे सामने मौजूद है, देखते हैं। सर्वप्रथम, भारत चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा 2200 किलोमीटर की है। दूसरा कथन, वर्ष 2020 में चीन भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक सहयोगी पार्टनर बन गया, वाणिज्यिक यानी कि ट्रेड पार्टनर। तीसरा कथन, आज यूएस चाइना व्यापार में चीन को फायदा ज्यादा मिल रहा है। उपर्युक्त कथनों में से आपको असत्य यानी कि इनकरेक्ट वाक्य वाक्यों को चुनना है। हमारे पास ऑप्शन भी मौजूद है according to that. Option A एक दो तीन यानी कि तीनों के तीनों गलत है। ऑप्शन टू यानी कि option B, I am sorry, केवल एक, कि पहला वाक्य ही गलत है, बाकी के सारे सच्चे हैं। ऑप्शन सी केवल दो और तीन, पहला ही सही है, दो और तीन गलत है। और लास्ट ऑप्शन है केवल तीन गलत है, बाकी के दोनों के दोनों सही है। तो ये हमारा प्रीलिम का प्रश्न रहा। आपके पक्ष से इसका जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अब बारी है इसके मेंस के क्वेश्चन की, जिसके तहत मैं दोनों भाषाओं में यह प्रश्नों को पढ़ूंगा, पहले हिंदी में, फिर सेम क्वेश्चन में फिर से इंग्लिश में दोहराऊंगा। बहुचर्चित क्वाड संगठन को लेकर भारत की भावी नीतियां कैसी रहनी चाहिए, विश्लेषण कीजिए। वही प्रवर्तमान भारत की क्वाड नीति की समीक्षा कीजिए। अब मैं इंग्लिश में दोहराता हूं। Analyse India's future policy towards popular Quad grouping along with examining India's current stand with the same. तो ये आज का मेंस का प्रश्न है। आप अपने विचार लिख सकते हैं और शब्दों की कोई पाबंदी नहीं है। सबसे पहले तो आप कैसे उसको अरेंज करोगे वो आपको सीखना है, और मुझे लगता है कि ऐसी अरेंजमेंट्स को सीखने के लिए, आंसर राइटिंग्स को सीखने के लिए, यह स्किल्स को डेवलप करने के लिए जो एडिटोरियल्स होते हैं वे सबसे बेस्ट रूट होते हैं। ठीक है, यहाँ हमारी लैंग्वेज भी डेवलप होती है, लिखने की शैली भी डेवलप होती है और सचोट रूप से लिखने की शैली डेवलप होती है। तो मुझे लगता है कि ये जो रिसर्च editorialanalysis है वो आपको आपकी राइटिंग स्किल्स बनाने में बहुत ही मदद रूप साबित हो सकते हैं। तो आज इतना ही, हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संशोधन संपादकीय विश्लेषण के इस सत्र में एक नए संशोधन के साथ, एक नए विषय के साथ। देखते रहिए ग्रोथ माउंट UPSC। तब तक दीजिए इजाज़त।